पूर्वपाट में हमने कई शब्दों के सातों विभक्तियों के रूपों का अभ्यास किया इस पाठ में सर्वनाम शब्दों का अभ्यास करेंगे भवंति ती ज्ञात वंतह वाक्येशु तेशाम प्रयोगं अपी कृता वंतह अस्मिन पाठे विशेशतया वयं केशांचित शर्वनामनाम विशेये ज्ञानम प्राप्नु महां तरही कानी सर्वनामानी सर्वादीनी सर्वनामानी सर्व इत्यादीनी कानी चित सर्वनामानी इती कथ्यंदे यद्य पी अनेकानी सर्वनामानी संदी तथा पी वयम केशांची देवा अभ्यासम कुर्माहा सर्व असमद युश्मद आदी सर्वनाम शब्द हैं दूसरे शब्दों की हितर है इन शब्दों का भी प्रयोग साथ विभक्तियों में होता है सर्वा तद ये तद तद किम भावत असमद युश्मद सर्वा तद एतद किम भावत असमद युश्मद एतावताम सर्वनाम नाम विशये उच्चेही वदामह साह तव ते वदन्तो अन्यानी रूपानी अपी वदन्तो ततां तर्व तान तेदः थाव्यां तरिधी ततस्मै थाव्यां पेव्याः ततत्स्यत तलोगो पेशाम तस्मिन तलोगो पेशु तस्मिन पुना अधन्तो तस्मिन तलोगो पेशु तद शब्दस्या पुलिंग रूपानी एतानी स्त्रीलिंगे एवं रूपानी भवन्ती सा ते ताह वदन्तु सा ते ताह ताम ते ताह तर्या ताग्यां तागिदी तस्या ताग्यां ताग्यदा उत्तमम तद शब्दस्या रूपानी वयमिदानी ज्याता मन्ता है वाक्ये ते शाम प्रयोगह करनी यहाँ कस्याह विभक्ते है प्रयोगह कुत्र करनी यहाँ इत्यपी वयम जानी मह एवा इदानी तद शब्दस्या रूपानी उपविज्या वाक्यानी वदामह भवती एकम वाक्यम वदतु तव पातं पटतहां ते पातशालां गचंती ते ब्यह क्रीडा रोचते उत्तमां भवती वदतु तयोहो ग्रंतयोहो लेक कहा कहा ते शाम चात्रानाम गुरहानी दूरे संती जननी तव आखवयती पस्मिन रुक्षे का कहा अस्ती ताभ्यां बालकाभ्यां गनम स्विकरोमी तेन सह बालका क्रीडती तेन सह शालाम कच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् Uttamam, किन्तु प्रश्णः नव um wa? T Aa 교hum CIblum 지रै निवसंती Uttamam, इदानी थियctar शब्दस्य स्त्रीलिंग रूपाणी उपईज्या वाक्यानी वक्तव्यानी बवती वदतु सा माम प्रिच्छती ते देवालेयम आगच्छतह आगच्छतह अहम तयासह क्रीडामी समीचिनम सा ते आख्वयती अहम ताम बालिकाम आख्वयम आख्वयामी कुना हो दतो अहम ताम बालिकाम आख्वयामी तस्याह पुस्टके चित्रम हस्ति समीचिनम ता स शालासु चात्राह पटंति तस्ये देनं ददामी ता ह शालां गच्छति ते च्वालं कादतह तस्याह गुरुहम कत्रास्ति तासाम बस्त्रम सुंदरं अस्ति तस्याह गृहे रुक्षः अस्ति ताप्याम सह अहम क्रीडामी तस्याहो शाला कुत्र अस्ति समीचीनम तयोहो माता नलीनी तस्ये उस्तकम ददामी अहम ताहा पृच्छामी तद शब्दस्या नपुन्सकलिंग रूपेशो अधिकम परिवर्तनम किमपी नास्ति केवलं प्रथमा विभक्तव द्वित्या विभक्तव चा परिवर्तनम अस्ति यथा तत ते तानी अन्यानी सर्वानी रूपानी पुलिंग रूपानी यथा संती तथा एव भवन्ति वाक्य प्रयोगा पी सरलह तत पुस्तकम तानी पुस्तकानी अहम तानी ग्रिहानी गच्छामी एवं अन्यास विभक्ति श्वपी प्रयोगा भवति अब आप समझ गए होंगे कि तद शब्द का पुलिंग, स्ट्री लिंग और नपुन्सक लिंग के रूप कैसे बनते हैं वयम तद शब्दस्या रूपानी जानी महाचेत ये तद शब्दस्या रूपाना म्यानम अत्यंतम सुलभम तद शब्दस्या रूपानाम पूर्वम ये कारम योजया महाचेत ये तद शब्दस्या रूपानी ज्ञातानी भवंती एवं भवंती रूपानी ये शह एतव एते पुलिंग रूपानी एतानी वदन्तु एकवारम ये शहर एतव एते, एताम एतव एतान, एतेन, एताग्याम एतरिगी, एतस्माइ एताग्याम एतेट जगः, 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 एतस् स्त्रीलिंग रूपाणी कथम भवंती इती अत्रयवा दर्शितम अस्ति वयम इदानें एतेशां रूपाणां प्रयोगम कृत्वा वाक्यानी वदामहा आरंभं करोतु एशह गीतम गायती एतेशह संबाशनम करोमी समीचेनम एतस्याह ग्रहे दोड़दर्शनम मस्ति एताह कुत्रगतवत्यह एतेशना पत्रम लिख्यते उत्तमम एतस्मात पत्रम स्वी करोमी उत्तमम एताभ्याम पाटह पटितह एताभिही सहा अज्ययनम करोमी एतस्य मलरं लोचते एतेख कुत्रगत्चतः एतस्याह ग्रहं विजयनकरे अस्ति उत्तमम एतेशु ग्रहेशु ममा बांदवा हलिवसंति एतास संची कासु पत्राणी संति एशा ममा सक्खी उत्तमम एतायोग द्रहयोग द्रीचक्र का अस्ति एताभ्याम अस्ताभ्याम कार्याम करोमी एतत्शब्द का प्रयोग तीनों लिंगों में कैसे होता है ये भी आप जान गए होंगे वयम प्रश्ट्न कराना समये किम शब्दस्य रूपाना उपयोगम कुर महा अताह इदानी प्रथमम तस्य शब्दस्य रूपानी जानी महा पुल्लिंगे एवम रूपानी भवंती कहा कौ के वदन तो कहा कौ के कम कौ कां केल काप्यां कलीगी कसमा काप्यां केप्याः कस्या कलो हो केशां कस्मिन कलोगो केशू पुलिंगर रूपाणी एवं भवंती स्ट्रीलिंगे रूपाणी एवं भवंती का, के, काहा वदंतो कां के काहा काया काव्या काविया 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 चुंसकल इंगे तो के वलं प्रतमा विभक्तो दित्या विभक्तोँ चा परिवर्तन म्बवति। यथा किम के काणी। अन्यास मिभक्तिशू पुलिंग रूपानी यथा भवनति तद्वदेव रूपानी भवनति। ईदानिन किन शब्दस्या उपयोगं कृत्वा अस्माविही सर्वईही अनेकाणी वाक्याणी वप्तव्याणी भवती वदतु केशु ग्रामेशु धनिकाह संती कानी दानी कस्मात दनम स्विक्रुतवां कहा सहा गच्छते अहम कम प्रिच्चामी अहम कैला सहा प्रीडामी कसी नाम गोविंदः कस्मात आपना पुस्तकम आनयामी समीची नम तशरतस्य पुत्रह के लता कस्याह गुरुहम गटवती कस्मात पुक्षात फलंपतती इदानिम कस्मिन तेशे क्रिकेट ट्रीडा अस्ती कस्यमित्रम रमेशाह एतद वाक्यम काह उप्तवत्याह समीची नम किम शब्दस्या सर्वाणी रूपाणी वयम इदानी सम्मेक ज्यातवंता किम यह एक प्रश्न वाचक है इसका प्रयोग भी आप लोगों ने जान दिया है वयम इदानीम एकम सुभाशितम शुन महा व्रुत्तम यत्ने नसम्रक्षे वित्तमे दिया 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 व्रुत्तम यत्ने नसम्रक्षे वित्तमे दिया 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 अक्षीनो वित्ततक्षीनो अक्षीनो वित्ततक्षीनो व्रुत्ततस्थुहतो हतह व्रुत्ततस्थुहतो हतह व्रुत्तम यत्ने नसम्रक्षे वित्तमे दिया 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 अक्षीनो वित्ततक्षीनो वित्ततस्थुहतो हतह अस्मिन सुभाशिते चारित्रस्या महत्वं वरिनितं अस्ति जीवने सचारित्रस्या अत्यंतं महत्वं अस्ति अतहा सुभाशितकारह वदति यत्नेन प्रयत्नेन अस्माभिही वृत्तं नामचारित्र्यं रक्षणियं इति तरही धनस्य विशे कह विचारहा सुभाशितकारह वदति वित्तं आयाति यातिचा लक्ष्मीही संपत तस्याह सभावह अत्यंतं चंचलाह अतहा वित्तं कदाचित आगच्छति कदाचित गच्छति अतहा यदी कश्चन जनहा वित्तात ही नह भवति तरही सहा क्षी नह इति चिंत इतुम नशक्यते वित्ताताह क्षी नहा वस्तु तह अक्षी नहा परन्तो यहा चारित्त्रयात ही नह भवति सहा वस्तु तह ही नह वृत्ततस्तु हताह हताह एवा यस्या वृत्तम चारित्त्रयम नश्टम भवति सहा वस्तु तह नश्टह एवा अतहा चारित्त्रयम अस्माभिही प्रयत्नेन रक्षनियम सुभाशित का अर्थ हमें अपने चरित्र की रक्षा यतन पूर्वक करनी चाहिए मनिश्य के पास धन तो आता जाता रहता है जो व्यक्ति धन हीन हो जाता है उसे अधिन चिंता नहीं करनी चाहिए किन्तु चरित्र से हीन व्यक्ति कहीं का नहीं रह जाता है अर्थात उसका संपूर्ण जीवन ही व्यर्थ हो जाता है पूजा भजनम इत्यादिविह एवा यापयतिस्म तस्य पत्मी अत्यंतम कोपशीला सा सर्वदा पतिम निंडति भवान आधिनम शिवस्य पूजाम करोति किन्तो शिवा किन करोति आस्माकम दारिध्यम न निवारेति भवान शिवम प्रार्थयताम दारिध्यम धूरी करोतु इति पत्तिस्म परंतो विद्यापति ही कदापी ताद्रशीम प्रार्थनाम न कृतवान फला पेक्षाम विना एवा पूजा करणिया इती पस्या सिध्धानता ह। विद्यापते हे भक्तिम ज्यात्वा शिवहा संतुष्टह जाता ह। सहा इतावां संतुश्टाह यत स्वयं स्वरूप पडिवर्तनं कृत्वा कर्मकरा रूपेन सह विद्ध趣ापती हे ग्रिहं आगतवां तस्या सेवां करतुं आरब्ध्वांचा शिवस्या रूपम अज्ञात्वा विद्यापतिही तस्य पत्नी चा तेन सहा सामान्य कर्मकरेना सहाईवा व्यवहारं कुरुताहा कानि चन दिनानी अतीतानी कदाचित विद्यापतिही ग्रामांतरं प्रती प्रस्थिताहा तेन सहा सेवकाह अपी प्रस्थिताहा पादा भ्याम तव सुदूरम गतवन्तों बहुदूर गमनान अंतरम विद्यापति ही श्रांतह जातः तस्य पिपासा अभवत साह कर्मकरम मुक्तवान कुतस्चित जलम आनेतो इती कर्मकरह नाम शिवाह सर्वत्र अन्वेशनम कृतवान किंतो कुत्र आपी जलम नासीत विद्यापते ही पिपासा अस्तीति ज्ञातवान अतहा साह शिवाह स्वाळटा जूतात गंगां महिरानीया साह जलमानीया विद्यापतेच ड्तवान विद्धी पती ही तद जलं पितबान तस्य आस्चर्यम जातम इतहा सक्षाग गंगा जलस्य रुचिह आसी तस्य जलस्य सहपृष्टबान कुटह जलं आनी तवान इति कर्मकरह उकतबान समीपे एकं सरह अस्ति तथा आनी तवान इति विद्यापतिह उक्तवान ना एतद असत्यम यतहा एतद गंगाजलम अस्ती इती तदा कर्मकरा उक्तवान ना समीपे काचित नदी अस्ती ततहा आनीतवान इती एतद पि असत्यम ममज्ञानान सारं अत्र समीपे कुत्रापी नदी नास्ती भवान असत्यम वदती सत्यम वदतू इती पुनह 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 पुष्टवान तदा कर्मकरह निरुत्त रह जाताः इदानीम विध्यापतिह निश्चितवान निश्चितरोपेना अयम सामान्यह कर्मकरह न सहउक्तवान यावत भवान सत्यम नवदते तावदहम जलमपी नपिभामी इती इदानीम्तो निरुपाय हसन शिवह सत्यम विचारम उक्तवान विद्यापते हे महत आश्चर्यम जातं स्विय इष्टदेवह एवा एवा मागताहा इती सहा अत्यंतं संतुष्टहा किन्तो कर्मकरा रूपेणा इती सहा खिन्नह पिजाताहा सहा पुनःपुनःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःः इती, विद्ध्यापति ही अंगी कृतवान, अनंतरं शिवहा तेनेईवा सहा आसीत, तो ग्रामय मागतबंतो, कदाचित विद्ध्यापति ही बहिर गतवान आसीत, पत्नी कर्मकरम किमपी कार्यम मुक्तवती, सहा समये नकृतवानिती साकुपिता भवत, तम सम्मार्जन्या समये विद्ध्यापति ही ग्रहम प्रविष्टवान, स्वीयं देवं ताडयंतीम पत्नीम दृष्टवान, कुपिता हा सहा ताम निंदितावान, दुष्टे, कीवरशम अकारें कृतवती, येशाह कहा जानातिकिम भगवान इश्वराह इती, पत्नी पश्चाताप मनुभ इत्तवती, कील्तो, शिवहा स्ववचनान सारं ततह गताह एवा, विद्ध्यापति ही अत्यंतम खिन्ना जाताह, तदनंतरं सहा, शिवष्य ध्यानमे वकुर्ण्वन, शिवष्य भक्ति गीताने रचयन कालं यापितावान, अन्ते सहा, मैठिला को किलहा इत्येवा प्रसि ज्ञाता हवा, आव ज्ञाता हवा, धन्यवाद हा, नमोन महा, इसे के साथ ये पार्ट समाप्त होता है, अगले पार्ट में फिर मिलेंगे तब तक धन्यवाद हा. झाल झाल झाल